हेलो फ्रेंट्स डू सब्सक्राइब एंड क्लिक ऑन रिंग आइकन तो गेट फास्ट नॉटिफिकेशन वेल्कम फ्रेंट्स सलफजन पर विज्वल बेसिक टुटोरियल में आज हम सीखने वाले हैं इन्पुट बॉक्स फंक्शन के बारे में इन्पुट फंक्शन हमारा जो वर्क करता है यूजर्स के थ्रू एक प्रंप्ट बॉक्स दे देता है जिसमें हम वेल्यू पास कराएं तो उसके उपर हम कोई भी वर्क कर सकते हैं जैसे आपने देखा है टेक्श्ट बॉक्स के अंदर आप कोई भी वेल्यू डालते हैं और हमें एक छोटा सा एक्जामपल देख लेते हैं कमांड बटन हम यहां पर ड्रैक कर लेते हैं इस कमांड वन पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक इन्पुट बॉक्स हमें शो कराना है उसमें जो भी आप नाम वगयरा डालें वह मैसेज बॉक्स फंक्शन के थ्रू हमें डि बाल सकते हैं जैसे हम यहां पर ले लेते हैं इंपुट बॉक्स और सीधा पैरन्थेसिस ओपन करने के बाद अपना कोई भी मैसेज यहां पर देदेंगे एंटर यूर नेम और इसके बाद सीधा मैसेज बॉक्स में उस वैल्यो को हम पास करा देंगे अगर आप कोई भी मै के बाद हम इसे जैसे रन कराएंगे तो रन कराने के बाद हम जैसे ही कमांड बन पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे हमसे एक मैसीज आ रहा है enter your name यहाँ पर हम डाल देते हैं self-adhyan और इस नाम को डालने के बाद जब हम ओके प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे एक मैसीज आ रहा है welcome self-adhyan यह तो था हमारा text के उपर work करना हम चाहें तो इसमें numeric value भी perform कर सकते हैं example के तोर पे हम कुछ numbers को calculation करना चाहते हैं दो number की multiplication चाहते हैं तो यहाँ पर हमारा जो message है वो change हो जाएगा enter your first number और इसी तरीके से हम इसे copy paste कर लेते हैं enter your second number एक चीज हमें ध्यान रखने हैं क्योंकि हम number input कर आ रहे हैं तो well function हमें इस्तेमाल करना होगा value को दिखाने के लिए वरना क्या होगा वह दोनों number concatenate हो जाएंगे जुड़ कर दिखाई दे जाएंगे इसलिए हम यहाँ पर well function का इस्तेमाल कर रहे हैं message box में हम message अगर बदलना चाहें तो बिल्कुल बदल सकते हैं multiply is उसके बाद हम यहाँ पर n into n शो करा देंगे n into n1 ले लेते हैं क्योंकि दो variable एक same name के हम नहीं use कर सकते हैं and into n1 हम यहाँ पर ले लेते हैं इसको हम जैसे ही run कराएंगे और run कराने पर number पूछा जा रहा है enter your first number मैं देता हूं यहाँ पर 12 again मैं देता हूं एक और number 3 then आप देखेंगे multiply is 36 तो आप input box का इस्तमाल character पर number पर किसी भी चीज के उपर कर सकते हैं और इसको आगे आने वाले कुछ projects में हम देखेंगे कि कैसे इसका इस्तमाल करेंगे तो आज की एक छोटी सी वीडियो थी आपको input box function के बारे में बताने के लिए hopefully वीडियो आपको पसंद आया होगा आगे की वीडियो आपको इसी तरीके से मिलते रहेंगे अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आने वाले अपडेट आपको मिलते रहें ठैंक्यू फॉर वाचिंग बबाए झाले उन्या कर ले दो चैनल पर नहीं जिससे आने वाले रहेंगे वीडियो आपको इस दोचाने के लिए जिससे आने के लिए बबाए